आदाब दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एमजे। आप देख रहे हैं Kohsar Gardening. दोस्तों, ये जो प्लांट आप देख रहे हैं, खूबसूरत डंडियों और फूलों वाला और लंबे घास वाला, इसका नाम है muscari grap hyacinths. इस प्लांट को दोस्तों आप फुल सनलाइट में भी रख सकते हैं। ये बल्ब से उगने वाला प्लांट है और आसानी से ग्रो हो जाता है। ये नवंबर से अपनी ग्रोथ शुरू करता है। फरवरी में फूलों की डंडियाँ निकलती हैं और मई के आखिर तक इसका घास और फूल बरकरार रहते हैं। फिर आस्ता आस्ता घास और फूल जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, तो नवंबर में फिर दोबारा से नए सीज़न में ये अपनी ग्रोथ दोबारा से शुरू कर देता है। इसका घास दो फुट से लंबा या कम भी हो सकता है। इसके तीज या डंडियाँ पंद्रह सेंटीमीटर छः से आठ इंच तक होती हैं। इसका कंटेनर जो है वो वेरी वेल ड्रेन होना चाहिए और मट्टी है जो वो मुलायम होनी चाहिए, ताकि मट्टी में आसानी से बल्ब ज़्यादा से ज़्यादा तैयार हो जाएं, जिनको आप नेक्स्ट सीज़न में इस्तेमाल करें और इस पानी भी आराम से निकल जाए ड्रेन होल से। ड्रेन होल भी अच्छा होना चाहिए, नीचे से उसको अच्छी तरह से चेक करें उसका सुराख है कि नहीं। तो दोस्तों, चिकनी मिट्टी कभी भी इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि उसके अंदर जो बल्ब हैं वो कभी भी पैदा नहीं होंगे और इसकी जो जड़ें हैं वो भी जकड़ी जा सकती हैं। पानी की इसको दोस्तों ज़रूरत होती है और फर्टिलाइज़र की इसको ख़ास कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसके गमले को आप ऊंची जगह पे रखें। आप देख सकते हैं कि ये दो गमले, एक की केयर की गई थी और दूसरा को वैसे ही पड़ा रहा, तो उसकी केयर नहीं की गई। तो रेड कलर वाले जो pot है उसकी केयर की गई थी, तो वो कितना अच्छी तरह से डेवलप है, आप देख सकते हैं। तो आप भी केयर करना। इसके साथ आप तुलिप और नार्सिस के बल्ब भी लगा सकते हैं अपने सीज़न में। एक साथ ही ये उगते हैं और एक साथ ही ख़त्म हो जाते हैं।
तो फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। Okay, bye.